Hello guys and girls, welcome to Study Attic. I am Tushar. <clears throat> Last lecture में हमने शिवाजी के बारे में पढ़ा था। आज हम उसके आगे जो है Marathas Empire under Chhatrapati, इसमें अगली स्टोरी को देखते हैं। हम शुरुआत करेंगे अब शंभाजी से। शंभाजी का टाइम पीरियड था 1680 से लेके 1689 तक। इन्होंने ये 9 साल रूल किया। शिवाजी के दो पुत्र थे फ्रॉम टू डिफरेंट वाइफ्स। एक तो थे शंभाजी, दूसरे थे Raja Ram. दोनों में से शंभाजी राजगद्दी पर 1680 में बैठते हैं, लेकिन वो बहुत कैपेबल लीडर प्रूव नहीं होते। सोलह सौ इक्यासी, सिक्सटीन हंड्रेड एटी वन में जब औरंगज़ेब राजपूतों से वॉर में बिजी थे, उस समय शंभाजी इस दौरान मुग़ल टेरिटरी बुरहानपुर, जो कि मध्य प्रदेश में है, और अहमदनगर, इन दोनों टेरिटरीज पर अटैक कर देते हैं। औरंगज़ेब का एक पुत्र था जिसका नाम था अकबर। अब हम इसको कैसे डिनोट करेंगे? अकबर टू से, ठीक है। तो अकबर टू को राजपूतों ने औरंगज़ेब के खिलाफ जो है ऑलरेडी भड़काया हुआ था। ऐसे में अकबर टू औरंगज़ेब को छोड़ के डेक्कन आके रहने लगता है और शंभाजी भी अकबर टू को शरण दे देते हैं अपनी टेरिटरी में। अब इस सबसे गुस्सा करके औरंगज़ेब जो है वो शंभाजी पर अटैक कर देता है। वो 1689 में शंभाजी को बंदी बना लिया जाता है और उनकी बड़ी निर्मम हत्या की जाती है, मतलब ब्रूटली मारा जाता है, टुकड़े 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 कर दिए थे उनके। तब शंभाजी की मृत्यु के बाद उनके सौतेले भाई Raja Ram राजपाट को संभाल लेंगे और अपना हेडक्वार्टर जो है वो तमिलनाडु में Gingee नामक जगह पे शिफ्ट कर देंगे। Raja Ram के Gingee में मूव करने के कुछ महीने बाद ही Mughals under the leadership of Zulfikar khan Raigad पर अटैक कर देते हैं। देखो Raja Ram का टाइम शुरू हो गया। 1689 में Raja Ram राजगद्दी संभाल लेंगे, Chhatrapati बनेंगे, ठीक है। 1700 तक उनका राज चलेगा। तो वो Gingee में शिफ्ट कर गए थे। तो क्या होता है कि शिफ्ट करने के कुछ महीने बाद ही Zulfikar khan, जो कि मुगल की तरफ से आया था, रायगढ़ पर अटैक कर देता है। तो रायगढ़ में उस समय जो पिछले किंग थे शंभाजी, उनकी फैमिली रहती थी। Zulfikar khan शंभाजी की फैमिली को कैप्चर कर लेता है और उनका जो पुत्र था शाहू, उसको भी बंदी बना लिया जाता है। मतलब शंभाजी का एक पुत्र था शाहू, तो उसको भी साथ में बंदी बना लिया जाता है। हालांकि शाहू को राजा का टाइटल दिया जाता है वहाँ पे, मुगल टेरिटरी में और एक मनसब दिया जाता है। लेकिन फिर भी जो वर्चुअली अगर हम देखें तो वो प्रिजनर ही थे मुगल्स के। वैसे तो Shahu Ji को तब औरंगज़ेब की बहन रोशन आरा बेगम उसने पाला था और पाला भी हिंदू हिंदू रीति रीति रिवाजों से था, ठीक है। लेकिन थोड़ा मुगल इन्फ्लुएंस भी था उनके पालन पोषण में। 1698 में Gingee पर मुगल्स अटैक करते हैं और Raja Ram वहाँ से भागकर विशालगढ़ जो कि महाराष्ट्र के नज़दीक है वहाँ पर जाके पहुँचते हैं Raja Ram, ठीक है। 1698 में Gingee से मुगल जो हैं Raja Ram को भगा देते हैं और वो कहाँ आ जाते हैं, विशालगढ़ में। इसके बाद Raja Ram सतारा और बेराड़ के एरियाज पर रेड प्लान करते हैं, लेकिन रेड कुछ होती है कुछ नहीं होती, बीच में रह जाती है और जल्दी ही 1700 में उनकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पे Raja Ram की डेथ हो गई। उसके बाद क्या था कि Raja Ram का एक माइनर था सन, ठीक है, मतलब बहुत छोटा बच्चा था जिसका नाम रखा हुआ था उन्होंने शिवाजी, और हम इसको कैसे डिनोट करेंगे, शिवाजी टू से। तो उसके नाम पर Raja Ram की जो पत्नी है उसका नाम था ताराबाई। ताराबाई जो है शिवाजी टू, शिवाजी टू के नाम पर राजपाट संभालती है, ठीक है। ताराबाई काफ़ी एनर्जेटिक और एबल रूलर थी वो। ताराबाई की गाइडेंस में मराठा जो एक्टिविटीज़ थी वो बढ़ती ही चली गई। सारी कमान जो थी ताराबाई अपने हाथ में रखते हुए सारा काम खुद देखती थी और कंट्रोल करती थी। अब आपको पता है 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है। तो औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद जो है वो Shahu Ji जो हैं वो रिलीज़ हो जाते हैं। Shahu Ji कौन थे? Shambha Ji के पुत्र थे, ठीक है। उनको कहाँ से, रायगढ़ से Zulfikar khan उठा के ले गया था और अब वो रिलीज़ हो गए Shahu Ji, ठीक है। तो Shahu Ji के रिलीज़ होने के बाद मराठा राज्य में अपना राज्य क्लेम किया उन्होंने। Shahu Ji ने रिलीज़ होने के बाद अपना राज्य क्लेम किया, किससे? ताराबाई से, कि अब मैं राजा बनूंगा, आपका शासनकाल ख़त्म। और ताराबाई Shahu Ji इन दोनों में 1707 में ही उनके छूटने के तुरंत बाद ही, कुछ महीने बाद ही बैटल ऑफ खेड़ हो जाती है। ये बैटल किसके बीच में हुई? बैटल ऑफ खेड़ ताराबाई और शाहू के बीच में। ये बैटल को याद रखना इसलिए इम्पोर्टेंस होता है कि आपको मैच द फॉलोइंग में आ जाएगा कि ये बैटल किससे रिलेटेड है, तो ये आपने बैटल्स को ध्यान में रखना है। ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं छोटी छोटी। तो इस बैटल में शाहू का जो साथ दे रहे थे वो थे बालाजी विश्वनाथ।
तो वो क्या है, उनका साथ देते हैं और उन्हें जीत भी दिला देते हैं। Shahu Ji के Marathas Empire पर राज करने के क्लेम को ज़्यादातर लोगों ने उस समय सही ठहराया था और इवन बालाजी विश्वनाथ भी उनका साथ देते हैं, बावजूद इसके कि वो पहले ताराबाई के अंडर काम करते थे। बैटल ऑफ खेड़ के बाद ट्रीटी ऑफ वरना होती है। अब जो सतारा है वो Shahu Ji के कंट्रोल में आ जाता है और ताराबाई को कोल्हापुर दे दिया जाता है। ठीक है, तो ताराबाई का टाइम कब से कब तक हुआ? Raja Ram की मृत्यु से लेके Shahu Ji के रिलीज होने तक, मतलब 1700 से लेकर 1707 तक का। अब हम बात करेंगे Shahu Ji की, जिनका टाइम पीरियड था 1707 से लेकर 1714। तो 1708 में क्या होता है, Shahu Ji की कोरोनेशन हो जाती है, जिसके बाद Shahu Ji बालाजी विश्वनाथ को सेना करते, सेना करते का मतलब है मेकर ऑफ द आर्मी, सेना करते का टाइटल देते हैं। और 1713 में बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बना दिया जाता है। और क्या उनकी हेल्प की जाती है बालाजी विश्वनाथ की? बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बनाया जाता है, साथ में ये जो पेशवा का जो ऑफिस है इसको हेरिडिटरी बना देते बना दिया जाता है। अब ये पारिवारिक रूप से चलता जाएगा पेशवा। तो बालाजी विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ के बाद उनके पुत्र, फिर उनके बाद उनके पुत्र, इस तरह से चलेगा अब ये। <clears throat> तो ये हुआ कैसे वैसे? क्योंकि बालाजी विश्वनाथ उस समय ज़्यादा स्ट्रांग साबित हुए as compare to Shahu himself. Balaji Vishwanath की ही हेल्प से शाहू जीत पाया। इससे आप ये समझिए कि Chhatrapati वैसे ही उस समय तक थोड़े कमज़ोर हो गए थे और पेशवा जो है वो स्ट्रॉन्गर होते गए। अब पेशवा ही डी फैक्टो रूलर होंगे मराठा किंगडम के और Chhatrapati सिर्फ एक फिगर हेड बन के रह जाएगा। तो इसके साथ ही हमारा जो Chhatrapati वाला चैप्टर है वो क्लोज होता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे rise of Marathas under Peshwas. ठीक है, that's all for now, thank you.